हमारी आज की पेशकश है Ajay Devgun और Gracy Singh की 2003 में रिलीज हुई film Gangajal the holy weapon. इस film के निर्देशक हैं Prakash Jha. Manmohan Shetty के banner entertainment one के तले बनी ये पहली film है। गंगा जल को को प्रोड्यूस किया है खुद Prakash Jha ने। गंगा जल की कहानी बसी है Bihar के Tejpur गांव में, जहां वर्दी वाले तो बहुत हैं लेकिन कानून का कोई नामो निशान नहीं। Tejpur में दो गुंडों का राज चलता है, साधु और सुंदर यादव। इस बाप बेटे की जोड़ी ने Tejpur के सारे अफसरों को अपनी मुट्ठी में रखा है। गांव के इस वातावरण के बीच एक नए superintendent of police Amit Kumar यानी Ajay Devgun का तबादला Tejpur में हो जाता है। Amit Kumar को हर कदम पर भ्रष्टाचार का सामना करना पड़ता है। Tejpur में कानून और इंसाफ को वापस लाने का जिम्मा Amit Kumar अपने पर लेता है।
It's all in the mind, you need to be policed, so there is police. But मज़े की बात यह होती है कि पुलिस जिसका काम है सबको ठीक से संचालित करना, वो खुद एक करप्ट सिस्टम बन जाता है। और ये हर समाज में होता है ऐसा। ये एक डिकॉटमी है। मायने ये है इसके कि हम खुद चूंकि करप्ट हैं, हम खुद चूंकि पुलिसिंग अपनी ढूंढते हैं, तो इवेंचुअली मिरर करता है जो पुलिस का जो सिस्टम है वो समाज को मिरर करता है।
Amit Kumar के मकसद में उसका साथ देती है उसकी पत्नी अनुराधा यानी Gracy Singh. अनुराधा को मालूम है कि ये रास्ता मुश्किलों से भरा हुआ है।
अनुराधा एक बहुत ही एजुकेटेड है, उस-, उसका अपना एक थिंकिंग प्रोसेस है और वो अपने हस्बैंड को एक फ्रेंड की तरह ट्रीट करती है, उसे बहुत से सवाल पूछती है और she is a bit aggressive. She doesn't believe in पति परमेश्वर। She is like, even if she is a housewife, but she is very much aware of what is happening in, um, her husband's life and in his profession.
Amit Kumar के किरदार के लिए Prakash Jha को एक ऐसे एक्टर की तलाश थी जिसमें गुस्सा भी है और शांति भी, जो सिस्टम की कमजोरियों को समझता भी है लेकिन उनसे हार नहीं मानता। Prakash Jha को यकीन था कि Amit Kumar का किरदार इस दशक के angry young man Ajay Devgun से बेहतर और कोई नहीं कर पाएगा।
बहुत ही कंपैशनेट, बहुत ही पढ़ा लिखा आदमी है, बहुत ही, अ, अ, एक कंपैशन के साथ में काम करता है पुलिस ऑफिस, ऑफिसर का।
It's a story about an honest cop in a situation कि जहाँ, अ, जो सोसाइटी और सिस्टम उसे जो चीज़ नहीं करने दे रहा है, फिर भी वो पुलिस, अ, फिर भी वो लॉ और लीगैलिटीज़ के दायरे में रहते हुए कैसे उसे मैनेज करता है। Kind about gets a revolution in his own department.
Gangajal की सपोर्टिंग कास्ट में काफ़ी जाने पहचाने चेहरे नजर आते हैं। साधु और सुंदर यादव के किरदार निभाए हैं मोहन जोशी और यशपाल शर्मा ने। मुकेश तिवारी, अयूब खान, अनूप सोनी जैसे कैरेक्टर एक्टर्स ने पुलिस वालों की भूमिकाएं निभाई।
साथ ही साथ अभिनय किया है अखिलेंद्र मिश्रा और अनीता कंवल ने। Prakash Jha अपनी गंभीर फिल्मों के लिए जाने जाते हैं, चाहे वो 1985 की फिल्म दामुल हो या फिर माधुरी दीक्षित की मृत्युदंड। सीरियस सिनेमा से हटकर फिर उन्होंने बंदिश, राहुल और दिल क्या करे जैसी फिल्में बनाई। दिल क्या करे में पहली बार Prakash Jha ने Ajay Devgun के साथ काम किया और तब उन्होंने निर्णय लिया कि अजय के साथ वो फिर से काम ज़रूर करेंगे। Bihar में बसी इस कहानी को Prakash Jha ने महाराष्ट्र के एक छोटे गांव वाई में फिल्माया है। इस गांव की खूबसूरती को कैद किया है कैमरामैन अरविंद ने। हालांकि ज़्यादातर शूटिंग असल लोकेशंस पर हुई है। सुकांत पानीग्रही की सेट्स काबिल तारीफ हैं। एक्शन सीन्स डायरेक्ट किए हैं जय सिंह ने। Prakash Jha का मानना है कि इतनी गंभीर फिल्म में संगीत का इस्तेमाल बहुत ध्यान से होना चाहिए और इसलिए गंगा जल में एक ही गाना है, नौटंकी गाना अल्हड़ मस्त जवानी। ये गाना कंपोज किया है संदेश शांडिल्य ने, जिन्होंने कभी खुशी कभी गम का मधुर गाना सूरज हुआ मध्यम भी कंपोज किया। बैकग्राउंड स्कोर का जिम्मा Prakash Jha ने सौंपा अमेरिकन कंपोजर वेन शार्प को। इस कंपोजर की खासियत ये है कि वो सारे इंस्ट्रूमेंट्स खुद ही बजाते हैं और बाद में इन सबको डिजिटल तकनीकों से एक साथ मिला देते हैं। गंगा जल में वेन शार्प के काबिल तारीफ बैकग्राउंड स्कोर का बखूबी इस्तेमाल किया गया है। हालांकि कई हिंदी फिल्में Bihar में बसी होती हैं, Prakash Jha का नज़रिया सचमुच अनोखा है, क्योंकि Prakash Jha की पैदाइशी और परवरिश Bihar में ही हुई थी। आइए देखते हैं हमारी आज की पेशकश Gangajal the holy weapon extra shots के साथ।